बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। AFAQ new sun series, keep learning at home, grade KG, subject science, unit number 4, wild animals, page number 10। जी बच्चों, इस पेज पे हमारा यूनिट नंबर 4 का आगाज़ होता है, जो कि है wild animals. Wild animals live in the jungle, they hunt for food. Wild animals उन जानवरों को कहते हैं जो जंगल में रहते हैं और वो अपनी खुराक के लिए दूसरों का शिकार करते हैं। इन जानवरों को घरों में नहीं रखा जा सकता, इनको जंगल में ही रहने देते हैं क्योंकि ये इंसानों को नुकसान पहुंचा सकते हैं। इस पेज पर हमें डिफरेंट वाइल्ड एनिमल्स की पिक्चर्स नज़र आ रही हैं। क्या आप इनके नाम बता सकते हैं? शाबाश। जी बच्चों, हमें इस पेज पे एलिफेंट नज़र आ रहा है, हमें इस पेज पे जिराफ नज़र आ रहा है, हमें इस पेज पे स्नेक नज़र आ रहा है और हमें इस पेज पे लायन नज़र आ रहा है। ये सारे के सारे वाइल्ड एनिमल्स कहलाते हैं। ये इंसानों के लिए ख़तरनाक होते हैं, इसलिए इनसे हमें महफूज फासले पे रहना चाहिए। पेज नंबर 11 पे अगर हम चलें तो वहाँ पे कहा गया है work it out, write W for wild animals and F for farm animals के नीचे दी गई डिफरेंट पिक्चर्स को देखते हुए उनमें से जो जो वाइल्ड एनिमल्स हैं उनके साथ डब्ल्यू का लेटर लिखें और जो जो फार्म एनिमल्स हैं उनके साथ एफ का लेटर लिखें। तो ट्राई करते हैं सारे मिलकर इसको सॉल्व करने की। तो पहली पिक्चर जो हमें नज़र आती है वो है लायन। तो लायन के साथ हम लिखेंगे डब्ल्यू क्योंकि ये एक वाइल्ड एनिमल है। इसके सामने डोंकी, डोंकी के साथ हम लिखेंगे एफ क्योंकि ये एक फार्म एनिमल है। उसके आगे हमें पिक्चर नज़र आती है एक जिराफ की, वहाँ पे भी हम लोग डब्ल्यू लिखेंगे क्योंकि जिराफ एक वाइल्ड एनिमल है।
देन हमें नज़र आता है एक हेन, इसके साथ हम लिखेंगे एफ क्योंकि ये एक फार्म एनिमल है। फिर हमें एक स्नेक नज़र आ रहा है। स्नेक जो है वो वाइल्ड एनिमल है, हम इसके साथ डब्ल्यू लिखेंगे। आगे हमें एक बेयर नज़र आ रहा है, ये भी एक वाइल्ड एनिमल है, हम इसके साथ डब्ल्यू लिखेंगे। फिर हमें काउ की पिक्चर नज़र आ रही है, तो इसके साथ हम एफ लिखेंगे क्योंकि ये फार्म एनिमल है। अगली तस्वीर एक एलिफेंट की है, हम इसके साथ डब्ल्यू लिखेंगे क्योंकि ये एक वाइल्ड एनिमल है। अगली पिक्चर हमें नज़र आ रही है एक शीप की, जो कि एक फार्म एनिमल है, इसलिए हम इसके साथ एफ लिखेंगे। अगली पिक्चर हमें नज़र आ रही है वुल्फ की, ये एक वाइल्ड एनिमल है, इसलिए हम इसके साथ डब्ल्यू का लेटर लिखेंगे। अगली पिक्चर हमें एक हॉर्स की नज़र आ रही है, इसके साथ हम एफ का लेटर लिखेंगे क्योंकि ये एक फार्म एनिमल है। और अगली पिक्चर में हमें एक ज़ीब्रा नज़र आ रहा है, इसके साथ हम डब्ल्यू का लेटर लिखेंगे क्योंकि ये एक वाइल्ड एनिमल है। जी तो बच्चों, इस एक्टिविटी के बाद आगे क्या है कि collect pictures of different wild, pet and farm animals and paste them in your workbook, scrapbook और whatever. Label them as pet, wild और फार्म एनिमल्स। शाबाश।